नमस्कार स्वागत है एक और नए वीडियो में और आज हम बात करेंगे वरश्चिक रासी वाले जातकों के लिए दिनांक 22 मार्च से 31 मार्च तक का समय किस प्रकार से रहेगा तो सबसे पहले चर्चा कर लेते हैं 22 मार्च की 22 मार्च का दो दिन है उस दिन चंदरमा की इस्तिय आपके फोर्थ हाउस में होगी अगर आप कोई प्रोपर्टे से रिलेटेड काम करते हैं तो अच्छा रहेगा अगर आप भौन निर्मान से रिलेटेड कोई काम करते हैं तो आपके लिए काफी अच्छे इस्तितियां रहेंगी यहाँ पर चंद्रमा के होने से आप अपनी माता जी के साथ अपना जो लगाव है उसको निरंतर बनाए रखेंगे आपका लगाव आपके घर से रहेगा घर में काफी अच्छा महौल सुक्सानती बरा महौल रहेगा आपके घर में हर परकार की सुक्सवीदा रहेगी और इस दिन आपका जो फोकस अब अपने घर पर ज्यादा होगा अगर आप अपने जोग के उज़े से घर से दूर रहते हैं तो आप घर पर आना जाना कर सकते हैं और इसके लवा आप अगर घर पर नहीं रहते हैं तो भी आपको घर के उपर आपको जरूर कुछ जाना पड़ सकता है अचानक या फिर आपकी कोई ने कोई बात जरूर होगी घर से related जो students या जो भी आप जो जातक जोब के लिए ट्राई कर रहे हैं उनको जोब मिलने की समभाना मनती है साथ ही जो ओल्रेडी जोब में है उनका जोब में पदोनती हो सकती है प्रमोशन हो सकता है और अगर आपके जो बोस हैं उनके साथ अगर रिलेशन अच्छे नहीं पंचम भाव में ट्रांजिट करेंगे, पंचम भाव में ट्रांजिट करने से आपको प्रेम समंदों में सफलदा दिलाएंगे, आपको अपने संतान पर फोकस करने के लिए प्रेरित करेंगे, आपको अपने एजुकेशन के साथ कोई कलात्मक एक्टिविटी अगर आप करते अगर आप प्रेम समंधमे हैं तो आपको प्रेम समंधमे लिए काफी अच्छे इस्तिति रहेगी, दोस्तों का सयोग मिलेगा आपको अपने बड़े भाई का सयोग मिलेगा और आपको जरूर इस दिन लाब होगा धनकी द्रश्टी से, उसके बाद कि अगर हम बात करें तो 26 और 27 मार्च को चंद्रमा की स्थिया आपके 6 ताउस में होगी मेश राशी में यहाँ पर चंद्रमा आपको थोड़ा सा स्वास्ते समंधी दिक्कत दे सकते हैं आपको वेर्थ के बाद विवाद से बचना होगा किसी के साथ लड़ाई जगड़ा करने से बचें किसी को पैसा उधार देना या लेने से आप जो है दूर रहे वर्णा आपको परेशानी हो सकती है इसके लावा आपको सत्रू परेशान कर सकते हैं तो कुल मिलाकर यह स्थिया आपके लिए रहेगी उसके बाद 28, 29 और 30 मार्च को वर्षब रासी में चंद्रमा की इस्तिती होगी आपके सब्तम भाव में सब्तम भाव में चंद्रमा की इस्तिती यहाँ पर उचके चंद्रमा रहेगे तो यह आपके लाइफ पार्टनर को अगर आप मेरेड हैं तो उनको बहुत ज़्यदा इमोशनल कर देंगे आप अपने लाइफ पार्टनर के साथ आप खुद भी बहुत ज़्यदा भावक फिल करेंगे इस दोरान आपका फोकस आपके बिजनस पर भी रहेगा अगर आप पार्टनर्शिप का कोई बिजनस करते हैं तो उस पर आप ध्यान देंगे आपके जो लाइफ पार्टनर के अलाओ जो बिजनस पार्टनर्स हैं उनके साथ रिलेशन काफी इमोशनल रह सकते हैं तो कुल मिलाकर इस दिन आपको सावदा नहीं रखनी है और 28 से 30 मार्च तक आपको कोई दूसरे विक्ति की कही गई बात दिल पर लग सकती है तो इस दुरान आप दिमाग से काम लें ना की दिल से उसके बाद बात करते हैं 31 मार्च को 31 मारच को चंद्रमा की सुतिय आपके अस्टम भाव में मिथुन रासी में रहेगी यहां पर ओल्रेडी राहू ट्रांजिट कर रहे हैं आपके तो राहू के ट्रांजिट की वज़े से आपको बहुत ज़्यदा परेशानी हो सकती है चोड़ दुरगटना, मांसिक परेशानी इस प्रकार की कोई से मावना बन सकती है अगर आप मैरीड हैं तो सस्वराल बक्स के साथ आपके समन्द भी गड़ सकते हैं साथ ही कोई ऐसी घटना भी हो सकती है, अच्छी घटना क्योंकि राहू उचके है और जिन्द्रमा के यहां आते ही राहू अपना पुरा परभाव जिन्द्रमा पर डालेंगे जिसकी विज़े से आपकी लाइफ में कुछ ऐसा भी घट सकता है जो आपकी लाइफ को आने वाली समय में बहुत हद तक परिवर्टित कर दे धन के मामले में अगर देखें तो यह इस्तिती थोड़ी सी अच्छी नजर नहीं आती हलांकि आपको विवादों के स्तिती रह सकती है पैत्रिक संपत्ती और इनलोज के साथ तो कुल मिलाकर यह जो सब्ता है उसमें आपके लिए कौन सा दिन सबसे अच्छा रहेगा आपके लिए 23, 24 और 25 मार्च का जो दिन है यह 3 दिन काफी अच्छे रहेंगे उसके बाद आपको 31 मार्च को थोड़ा सा सावदान ज्यादा रहना है बाकी आपको 28, 39 और 30 मार्च को भी इस्तितियां काफी अच्छी रहेंगी तो फिलहाल के लिए बस इस वीडियो में इतना ही आप हमारी चनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें धन्यवाद